फ्रेंट्स आज के इस विडियो में हम जानते हैं सोयाबीन के फायदे शरीर को हेल्दी और फिट बनाए रखने के लिए डाइट का ठीक होना बहुत जरूरी है इसके लिए आप सोयाबीन का सेवन कर सकते हैं सोयाबीन में पाय जाने वाले पोशक तत्व गुन न सिर्फ शरीर को फिट और हेल्दी बनाने में मदद करते हैं बलकि कई बीमारियों से भी बचाते हैं सोयाबीन पोशक तत्वों का पौवर हाउस माना जाता है सोयाबीन में प्रोटीन, हेल्दी फेट, कार्ब्स, विटामिन A, विटामिन B, विटामिन D, विटामिन E, आयरन, फोस्फोरस, मेगनीशियम जैसे पोशक तत्व पर्याप मात्रा में पाय जाते हैं यही नहीं इसमें कैंसर ओधी गुन, लेसिथीन आधी पाय जाते हैं भिगोकर खाने से शरीर को सबसे ज़्यादा फायदा अमिताँ बजन बढ़ाने से लेकर शरीर की मान्सबेशियों को विक्सित और मजबूत करने के लिए सोयाबीन का सेवन बहुत फायदे मन्द होता है सोयाबीन में मौझूद पोशक तत्व शरीर की हड़ियों को मजबूत बनाने, शरीर में धून की कमी दूर करने और पेटव पाचन तंत्र से जुड़ी परेशानियों को कम करने में मदद करते हैं. आप इसका सेवन स्प्राउट्स के रूप में कर सकते हैं. नमबर वन शाकाहारी लोगों के लिए प्रोटीन का अच्छा सोर्स सोयाबीन प्रोटीन का भंदार होता है. इसमें पाया जाने वाला प्रोटीन शरीर में पचने के बाद यूरिक ऐसिद भी नहीं बनाता है. शाकाहारी लोगों के लिए प्रोटीन का सबसे अच्छा सोर्स स रोजाना एक कटोरी सोयाबीन को भिगो कर खाने से वजन बढ़ाने, मांस्पेशियों को विक्सित और मजबूर बनाने में मदद मिलती है नमबर टू, डायबिटीज के मरीजों के लिए राम बांग खानपान में गड़बडी की वजह से डायबिटीज के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं डायबिटीज में लोग लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूद्स का सेवन करने की सलाह दी जाती है डायबिटीज के मरीजों के लिए सोयाबीन बहुत फायदेमंद होता है इसमें प्रोटीन की ठीक मात्रा पाई जाती है और शरीर को इसका सेवन करने से शरीर में शुगर को मेनेज करने में फायदा मिलता है इसके अलावा भिगोया हुआ सोयाबीन खाने से शरीर में इंसुलिन रेजिस्टेंस ठीक रहता है होट को हेल्दी रखने के लिए रोजाना भिगोया सोयाबीन खाना चाहिए सोयाबीन में एंटी आक्सीडेंट गुन पाए जाते हैं इसका सेवन करने से होट हेल्दी रहता है और शरीर में बलड सकुलेशन ठीक रखने में मदद मिलती है इसके अलावा सोयाबीन में एंटी इंफलेमेटरी गुन पाए जाते हैं आज के समय में मोटापा एक बड़ी और गंवीर समस्या बन गया है मोटापे की बजह से शरीर अन्य बीमारियां भी होने लगती हैं मोटापा कम करने के लिए रोजाना भीगोया सोयाबीन खाना फायदेमंद होता है इसका सेवन करने से शरीर को प्रोटीन मिलता है और इसमें मौजूद एंटी आकसिडेंट शरीर में फैट बनिंग प्रोसेस को तेज करता है नमब 5, कॉलिस्ट्रॉल में फाय देमंद, खानपान में गरबरी और निश्क्रिय लाइफ स्टाइल की वजह से हाई कॉलिस्ट्रॉल की समस्या होती है शरीर में बड़े हुए बैट कॉलिस्ट्रॉल को कम करने के लिए रोजाना भिगोया सोयाबीन खाना फाय देमंद होता है सोयाबीन के बीज में आइस ओफ लिवान्स पाए जाते हैं, जो शरीर में मौजूद LDL कॉलिस्ट्रॉल यानि बैट कॉलिस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं नमबर सिक्स, हाई ब्लड प्रेश में फाय देमंद रोजाना एक कप भिगोया सोयाबीन के बीज खाने से शरीर में ब्लड प्रेश ठीक रहता है इसका सेवन करने से सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेश को ठीक करने में मदद मिलती है अगर कोई गंबीर बीमारी या परेशानी है तो डॉक्टर की सलाह से ही इसका सेवन करें दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा पसंद आये तो वीडियो को लाइक शेर कमेंट चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत